नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल RK News Update पर आपका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे नौकरियों से संबंधित, तो नौकरियों के संबंधित क्या कुछ चला हुआ है हरियाणा सरकार के अंदर, और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल घंटी को दबा लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो बेरोजगारों को महंगी पड़ रही है नौकरी की तलाश, सरकार नौकरी कम दे रही है और खजाना ज़्यादा भर रही है। मुद्दा क्या है पूरा ये भी बता देती हैं, पूरी खबर क्या रहेगी। सात साल में युवाओं के दो पॉइंट दो करोड़ आवेदन, इनसे सरकार ने दो सौ बीस करोड़ रुपए कमाए हैं। सात साल में जो युवाओं ने आवेदन किए हैं, दो पॉइंट दो करोड़ आवेदन हुए हैं, इनमें से दो सौ बीस करोड़ रुपए कमाए सरकार ने। और पक्की भर्ती कम दे रही है, एक लाख कच्चे कर्मचारियों पर भरोसा है ज़्यादा। हर काम हर माह दो सौ करोड़ रुपए बचाए जा रहे हैं वेतन के रूप में। तो हर माह सरकार दो सौ करोड़ रुपए बचा रही है कच्चे कर्मचारियों को रख के। चालीस हज़ार वेतन वाले पक्के कर्मियों की जगह बीस हज़ार वालों से काम चल रहा है। सरकार जि-, जितनी भर्ती कर रही है उससे अधिक तो रिटायर हो चुके हैं। अब बात करते हैं खाली पद कितने कितने हैं। अगर पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर बात करें तो बीस हज़ार आठ सौ उनतालीस पद खाली हैं। स्वास्थ्य विभाग के अंदर नौ हज़ार छियालीस पद खाली हैं। शिक्षा विभाग के अंदर चौंतीस हज़ार दो सौ छिहत्तर पद खाली हैं। वन विभाग के अंदर अठारह सौ चौदह पद खाली हैं। बिजली विभाग के अंदर पाँच हज़ार और रोडवेज के अंदर पैंसठ सौ जो पद हैं वो अभी खाली पड़े हैं। सरकार जितनी भर्ती कर रही है उससे ज़्यादा रिटायर हो रहे हैं। प्रदेश में उन्नीस सौ इक्यानवे में चार लाख कर्मचारी थे, अब दो पॉइंट पचास, दो पॉइंट पचासी लाख रह गए हैं। जितने, जितनी भर्ती हो रही है उससे अधिक हर साल रिटायर हो रहे हैं। एक लाख से ज़्यादा कर्मचारी आउटसोर्सिंग पॉलिसी के तहत लगे हैं। एक कर्मचारी को औसत वेतन बीस हज़ार रुपये है और अगर पक्के कर्मचारी को औसत वेतन चालीस हज़ार रुपये देना पड़ेगा। लगभग दो सौ करोड़ रुपए का जो, जो मासिक वेतन दे रहे हैं और चार सौ करोड़ हो जाएगा। मतलब कि अगर पक्के कर्मचारी लगा दिए तो चार सौ करोड़ वेतन देना पड़ेगा और अब दो सौ करोड़ देना चल रहा है, तो आ-, दो सौ करोड़ रुपए तो बच रहे हैं सरकार के। सर्व कर्मचारी संघ प्रदेश अध्यक्ष सुभाष लांबा बताते हैं कि इतने कम कर्मचारी होने पर राइट टू सर्विस कमीशन भी बे-, बेमानी है। कर्मचारी कम होने पर समय पर काम कैसे होगा पूरा। और उधर बात करें CET के बारे में, तो CET के बारे में आप देख सकते हैं ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियों में अब तक तेरह से एक सौ पचास रुपये तक की फीस होती थी। अब CET अनिवार्य करके अब दो सौ पचास से पाँच सौ रुपये फीस ली जा रही है। अब तक आए सात पॉइंट सात लाख छियालीस हज़ार आवेदन आ चुके हैं करीब, और छब्बीस करोड़ रुपए फीस जमा हो चुकी है। क्लास वन और क्लास टू के लिए दो सौ पचास से एक हज़ार रुपये फीस। क्लास वन और क्लास टू के स्तर के अफसरों के पदों के लिए दिव्यांग के लिए भी कोई फीस नहीं है, लेकिन सरकार आरक्षित वर्ग के लिए दो सौ पचास रुपये, सामान्य वर्ग के लिए एक हज़ार रुपये फीस लेती है। और इस साइड पचास से पच्चीस से तीस हज़ार तक एक युवा का करना होता है खर्चा, तो फीस के अलावा तैयार पर भी तैयारी पर भी युवाओं को अच्छा खर्चा करना होता है। आप सभी को पता है, कोचिंग लेते हैं जो लाइब्रेरी ज्वाइन किए हुए हैं। जींद की पूनम देवी ग्यारह भर्तियों में फॉर्म भर चुकी है। महिला के नाते फीस में छूट भी है, फिर भी आवेदन और पुस्तकों पर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा खर्च कर चुकी है। उधर मंजूरी के इंतजार में है बाईस हज़ार भर्तियाँ, ये भरे तो हर माह छियासठ करोड़ वेतन जाएगा। अगर इन बाईस हज़ार कर्मचारियों की भर्ती हो जाती है तो छियासठ हज़ार करोड़ सॉरी छियासठ करोड़ वेतन देना पड़ेगा सरकार को। तो बाईस हज़ार एक सौ तैंतीस पदों पर होने वाली भर्तियों में प्रदेश सरकार की मंजूरी के इंतजार में अटकी है। विभिन्न महकमों में खाली पदों की जानकारी लेकर HSSC ने भर्ती करने की सिफारिश भेज रखी है, लेकिन सीएमओ से मंजूरी नहीं मिली है। अभी इस पर मंथन चल रहा है। यह भर्तियां अब पूरी हो जाएंगी तो बाईस हज़ार एक सौ तेरह बेरोजगार युवाओं के घरों में हर महीने करीब छियासठ करोड़ रुपए वेतन जाएगा। ग्रुप डी और ग्रुप सी की कैटेगरी के कर्मचारियों की शुरुआत वेतन पच्चीस से पैंतीस हज़ार रुपये होता है। ये भर्तियां न होने से सरकार का हर महीने यह बचत हो रही है, लेकिन इन भर्तियों के पूरा होने में अभी समय लगेगा, क्योंकि पहले सरकार मंजूरी मिलेगी, फिर विज्ञापन, फिर टेस्ट, परिणाम से लेकर ज्वाइन लगभग साल भर तो लग जाएगा। और उधर आठ पॉइंट सतहत्तर लाख युवा मांग रहे हैं नौकरी। हरियाणा के रोजगार कार्यालय पोर्टल पर आठ लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ निन्यानवे युवा पंजीकृत हैं। ये सरकारी नौकरी चाहते हैं। यदि सक्षम युवा पोर्टल की बात करें तो उस पर भी तीन लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ ग्यारह युवाओं ने पंजीकरण कराया हुआ है। इसमें दो लाख चौदह हज़ार तीन सौ अड़तालीस तो बारहवीं पास हैं, जबकि एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ सात ग्रेजुएट और पैंसठ हज़ार एक सौ छप्पन पोस्ट ग्रेजुएट युवा सरकार नौकरी मांग रहे हैं। सरकार ने इन पंजीकृत युवाओं में से एक पॉइंट उनतालीस लाख को काम दिलवाया, परंतु अभी इनमें सिर्फ उनतालीस हज़ार एक सौ चौरानवे ही काम कर रहे हैं। और भर्ती रद्द होने के बारे में भी आपको बता देते हैं, अगर भर्ती रद्द हो जाती है तो सौ दो सौ रुपये जो फीस होती है वो वाप, वापिस ले सकता है अभ्यर्थी, लेकिन सौ और दो सौ रुपये की फीस के चक्कर में कोई नहीं पड़ता है। इस कारण से भी जो HSSC को या हरियाणा सरकार को काफ़ी कमाई हो रही है, इसके अंदर ये डिटेल भी दी हुई है। और नौकरी की तलाश में बेरोजगार युवाओं को जेब पर भी भारी असर पड़ रहा है। आवेदनों की फीस के रूप में सरकार खजाने में अच्छी खासी रकम जा रही है। तो पूरी जानकारी आपको दे चुके हैं। CET के बारे में हो, चाहे वो क्लास वन टू के फीस के बारे में हो, पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार रुपये आपको पता खर्चा आ रहा है आपका कोचिंग के लिए। और मंजूरी के लिए बाईस हज़ार पद अभी पेंडिंग पड़े हैं, उनका भी कुछ अभी आता पता नहीं है दोस्तों। तो ये नौकरियों से जुड़ी बड़ी खबर रहेगी दोस्तों। लगभग सभी जानकारी इसके अंदर दी गई है। आठ पॉइंट सतहत्तर लाख युवा जो हैं नौकरी की तलाश में अभी भटक रहे हैं, इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। ये सिर्फ जो पोर्टल है उसके ऊपर दिखाए गए हैं, कुछ ऐसे भी कैंडिडेट है जो पोर्टल पर नहीं है अभी। तो पक्की भर्ती आपको पता है कम हो रही हैं, एक लाख कच्चे कर्मचारी हैं। हालांकि कच्चे कर्मचारी लगाए गए हैं सरकार के द्वारा और भर्तियां नहीं की जा रही हैं। तो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल घंटे को दबा लें ताकि ऐसी जानकारी आप तक शेयर करते रहें। Thank you दोस्तों।